हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि वीवर T3 light phone में आप लोग बैक बटन चेंज कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Vivo T3 light phone है और इस phone में जो है आपको back button change करना है आपके phone में जो back button लगा हुआ है guys जैसी कि मेरे phone में देख सकते हैं जो back button है guys कुछ इस तरीके काई नीचे button ने 3 यहाँ पर सी easily in button को use करके back कर सकते है लेकिन अगर आपके phone में दूसरा वाला back button लगा हुआ है guys आपके phone में जो यह वाला back button लगाना है चेंज करके या अगर आपके phone में यह वाला लगा हुआ है आपको जो कुछ दूसरा back button लगाना है तो कैसे आप लोग अपने इस phone में back button को change कर सकते हो guys तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बेक बटन चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फोन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेंगे यहाँ पर system का देख सकते हैं तो इस system के option पर क्लिक करेंगे तो चेंज करके आपके जो भी लगाने जैसे कि मेरे phone में 3 button navigation लगा हुआ है तो अकर मैं gesture navigation पर क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं हमारा जो navigation बार है मतलब जो back button है तो चेंज हो चुका है अभी देख सकते हैं आपर से कुछ इस तरीके से हमें back करना होगा नीचे कोई button नही सकते हो तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Vivo T3 light phone में आप लोग back button चेंज कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजे मिलते का लेक नेक् कर लिए बबाई